सल्मान भाई ने दोस्तो कपिल शर्मा को दे दी है strict warning और कह दिया है कि कपिल शर्मा संभल जाओ नमस्कार मैं हूराहूल भोच स्वागत है आप सभी का आपके फेवरिट चैनल में दोस्तो हम सब को पता है कि सल्मान भाई ही producer है कपिल शर्मा शो सीजन 2 के और ये जो शो है ये TRP के मामले में आगे जा रहा है यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ दोस्तो सोनी टीवी के एक स्पोक्स परसन की तरफ से एक बात पता चली है और ये internal source है उन्होंने कहा है कि सल्मान भाई ने कह दिया है कपिल शर्मा को कि कपिल शर्मा समल जाओ ऐसे controversies में मत पड़ो जी हाँ दोस्तो आपको बताना चाहता हूँ कि कपिल शर्मा जी पहले भी आये थे दा कपिल शर्मा शो सीजन 1 लेकर लेकिन controversies, बहुत बड़ी-बड़ी controversies, थपड़ वाली controversies फिर उसके बाद जिस थरीके से उन्होंने senior media journalist को फोन पे जो चीज़े सुनाई थी उसको लेकर बहुत सारी controversies आये थी अब ऐसे में दोस्तों अगर आप देखेंगे तो कपिल शर्मा जी एकदम से अभी शान्त है और कोई भी controversy में नहीं पढ़ रहे है in fact वो गिनी के साथ बहुत ज़्यादा happy है और they are expecting, right? अब ऐसे में दोस्तों ये spokesperson ने बात कही है कि कपिल शर्मा को भाई ने बोल दिया है कि थोड़ा सा controversy से दूर रहो है and don't involve yourself in any kind of a controversy well let's see दोस्तों देखते हैं अब क्या होता है लेकिन ये सलमान भाई ने बहुत ही अच्छा suggestion दिया है कपिल शर्मा जी को और अब कपिल शर्मा जो है रुकने का नाम नहीं लेंगे और आगे बढ़ते जाएंगे कपिल शर्मा जी की ये बात को लेकर आपको क्या है कहना? कमेंट सेक्षन में आप लोग कमेंट कीजिए और बताईए मुझे और प्लस आपको कैसा लग रहा है कपिल शर्मा शो अरे हां बाई दबे इस बीच जब उनसे पूछा जाता है इंटरनल सोर्स से की सुनिल ग्रोगर क्या वापसी करेंगे तो उन्होंने कहा impossible, he will not return let's see, hope for the best, आपको क्या है कहना? कमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा, बने रहे है च्रैनल के साथ, keep on watching